हाँ तो भाई जी कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे और होना भी चाहिए। तो दोस्तों अगर आप एक Vi सिम यूज़ करते हैं और आपका Vi का सिम में नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, जिसकी वजह से आपका जो इंटरनेट स्पीड है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा स्लो है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हो आपका इंटरनेट स्पीड को लेके, तो दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए इस मंथ का लेटेस्ट apn सेटिंग लेके आए हैं। इस apn सेटिंग को सेट करके आप आपका Vi सिम का इंटरनेट स्पीड को चार गुना फास्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपके पास एक 4G सिम है, आप उसमें 5G जैसा इंटरनेट स्पीड को पा सकते हैं। तो कृपया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारा चैनल पर पहली दफ़ा आया है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियोस सबसे पहले पाने के लिए। तो फिर चलिए दोस्तों बिना टाइम गवा के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों Vi का apn सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको आपका मोबाइल का मेन सेटिंग पर चले जाना है। जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर SIM cards and mobile network करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सामने दो सिम शो हो जाएगा। इनमें से आपका जो Vi का सिम है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका मोबाइल का जो पुराना apn है वो यहाँ पर शो हो जाएगा, तो उसको आपको यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके रीसेट कर लेना है। और उसके बाद न्यू apn सेटिंग सेट करने के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है आपको इस न्यू apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो न्यू apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका सामने एक फॉर्म दे रखा है। तो इस फॉर्म में दोस्तों कुछ वैल्यूज डालना होगा जो मैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो उस वैल्यूज को डालने के बाद दोस्तों इस फॉर्म को सेव करना है, उसके बाद ही आपका इंटरनेट स्पीड फास्ट हो जाएगा। तो सबसे ऊपर जो दोस्तों आपको यहाँ पर नेम का ऑप्शन दिख रहा है, इस नेम का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है Vi, V यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा, उसके बाद स्मॉल लेटर पे आई होगा। Vi लिखने के बाद एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको यहाँ पर 5G टाइप करना है। 5G का जो जी है वो यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। उसके बाद और एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर NET net type करना है। नेट का एन कैपिटल लेटर पे होगा। तो Vi 5G net लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। करने के बाद उसके नीचे है apn का ऑप्शन, आपको इस apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है डब्लू डब्लू डब्लू। यहाँ पर डब्लू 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 लिख के आपको यहाँ पर भी ओके कर देना है। करने के बाद उसके नीचे है प्रॉक्सी ए नॉट सेट रहेगा, उसके नीचे है port A B not set रहेगा, उसके नीचे है यूज़र नेम। तो आपको इस यूज़र नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर वोडाफोन टाइप करना है।
वोडाफोन का we capital letter पे होगा। वोडाफोन लिखने के बाद एक स्पेस देना है और आपको यहाँ पर आइडिया टाइप करना है। आइडिया का आई यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा, तो वोडाफोन आइडिया लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। करने के बाद उसके नीचे पासवर्ड not set रहेगा, उसके नीचे है सर्वर, तो आपको इस सर्वर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है स्मॉल लेटर पे W W W dot Google dot com, यानी कि दोस्तों हम लोग यहाँ पर गूगल का सर्वर यूज़ करने वाला है। तो करने के बाद नीचे कुछ ऑप्शन है जैसे कि M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C and M N C. इनमें से कोई भी ऑप्शन को आपको बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। और नीचे जो M C C and M N C का ऑप्शन है, ये दो ऑप्शन आपका एरिया का हिसाब से ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा, तो इस ऑप्शन को भी आपको बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके नीचे है ऑथेंटिकेशन टाइप करके एक ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करके आपको पैप और चैप ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है एपीएन टाइप का ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करके आपको स्मॉल लेटर पे डिफ़ॉल्ट टाइप करना है। डिफ़ॉल्ट टाइप करने के बाद इसके साथ एक कॉमा लगाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर S U P L type करना है, ये भी यहाँ पर स्मॉल लेटर पे होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से टाइप करके आपको यहाँ पर ओके कर देना है। करने के बाद उसके नीचे है एपीएन प्रोटोकॉल का ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करके आपको I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन, यहाँ पर भी क्लिक करके आपको I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों नीचे आपको most important setting B R R का सेटिंग देखने को मिलेगा, तो आपको इस बी आर आर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और सबसे ऊपर आपको यहाँ पर not specified करके एक ऑप्शन टिक देखने को मिलेगा, आपको इस ऑप्शन को यहाँ पर अनटिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर L T E H S P A P H S P A G P R S E D G E U M T S, इतना सारा ऑप्शन को आपको एक एक करके ध्यान से सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा M V N O type करके, यहाँ पर क्लिक करके आपको नान पर सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों इस फॉर्म को आप सेव का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके सेव करना। सेव करने के बाद आपका सामने एक न्यू एपीएन शो हो जाएगा Vi सिम का, तो इस एपीएन को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। तो सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से एकदम बिल्कुल बैक करके मेन मेनू में आ जाना है। आने के बाद आप यहाँ पर थोड़ा सा टाइम वेट कर लेना है, या फिर आप चाहे तो आपका फ़ोन को एक बार आप रिस्टार्ट कर लेना, वो बेटर होगा। उसके बाद दोस्तों आप आपका मोबाइल का डाटा ऑन करके इंटरनेट चलाना। मैं उम्मीद करता हूँ आपका इंटरनेट स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट चलना शुरू कर दिया है। तो आपका इंटरनेट स्पीड कितना ज़्यादा फास्ट हुआ है नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको इस वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगले कोई नया वीडियो लेके। Thanks for watching my video.